नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरीचित दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्तो पूर्ण जानकारी को ले करके आईए आज हम सभी जानते हैं टमाटर के गुनों के बारे में टमाटर विश्व में सबसे ज़्यादा प्रेयोग होने वाली सबजी है इसका पुराना वानस्पतिक नाम लाइकोपोरसिकान एसकुलेंटम मिल है वरतमान समय में इसे सोलेनम लाइकोपोरसिकान कहते हैं बहुत से लोग ऐसे हैं जो बिना टमाटर के खाना बनाने की कलपना भी नहीं कर सकते तो आईए इसी लिए हम जानते हैं टमाटर के गुनों और खास करके और शड़्य गुनों के बारे में क्यूंकि इससे बहुत सारी बिमारियों का इलाज किया जा सकता है टमाटर जितना दिखने में अच्छा लगता है उतना ही खाने में स्वाधिष्ट भी है और स्वास्थे वर्धक भी तभी तो टमाटर का उपयोग सबजी के रूप में करने के साथ साथ सलाद और चटनी तथा सूप के रूप में बहुतायत मात्रा में किया जाता ह टमाटर का इतिहास बहुत पुराना है कहा जाता है कि पंद्रहवी सदी में अमरीका के रोल को द्वीब पर सबसे पहले यह फल देखने को मिला जिसकी खोज सर्वाल्टर रेले द्वारा किया गया किन्तु उस समय लोगों ने इसे जहरीला फल समझा इसलिए इसका उप्यों खाने के रूप में नहीं किया गया यूरोप में टमाटर को बागवानी की साज बनाय रखने के लिए ही वोया जाता था उस समय कुछ लोग इसे लोव एपल कहा करते थे किन्तु अमरीका में इसे टोमेटो नाम से ही ещё पुकारा गया भारत में टमाटर को लाने श्रे मेक्सिको वासियों को जाता है वे टमाटर को लव एपल के रूप में यहां लाए थे लेकिन देश वासियों ने इसका स्वागत विलायती बैंगन कहे कर किया कुछ लोगों ने इसके गुण दोश से अनभिग्य होने के कारण इसे अनजान फल भी कहा जैसे जैसे टमाटर के गुण और दोश का पता चलता गया वैसे वैसे टमाटर भारतियों के लिए रोसोई की शान बन गया आज देश भर में व्यापक स्तर पर टमाटर की खेती होती है और लोग बड़े चाव से कभी विलायती बैंगन रहे टमाटर को आज खाते हैं टमाटर में भरपूर मातरा में केलशियम, फासफोरस, विटामिन सी पाय जाते हैं एसी डिटी की शिकायत होने पर टमाटरों की खुराक बढ़ाने से यह शिकायत दूर हो जाती है हलांकी टमाटर का स्वाद अमलिय यानि की खटा होता है लेकिन यह शरीर में शारिये प्रतिक्रियाओं को जन्म देता है लाल-लाल टमाटर देखने में सुंदर और खाने में स्वादिश्ट होने के साथ ही पोश्टिक्ता से भरा हुआ होता है भारत में बेहद लोक प्रिय टमाटर की चटनी को बहुत ही कम समय में बनाया जा सकता है यह चटनी नाश्ते में समोसे, आलू, वड़ा, पकोडे, वड़े, डबल रोटी, इत्यादी के साथ आसानी से खाई जा सकती है वैसे टमाटर की मीठी चटनी, टुमेटो, कैचप या सौस के रूप में आम बाजार में भी मिल जाएगी आपको अब तो इसका व्यावसाइक दृष्टी से भी उत्पादन किया जाने लगा है इसके खटे स्वाद का कारण यह है कि इसमें साइट्रिक एसीड और मैलिक एसीड पाया जाता है जिसके कारण यह प्रत्यमल यानि कि इंटासीड के रूप में कारे करता है टमाटर में विटामिन A काफी मात्रा में पाया जाता है यहां आखों के लिए बहुत लाफकारी है टमाटर, खटा, मीठा, पाचक, शक्ति वर्धक और रूची वर्धक होने के कारण ही अतिसार, उदैरोग, मुटापा रोकने में और शधी का कारे करती है इसमें लोख तत्व की मात्रा दूध से दुगनी एवं अंगूर, मौसमी, तरबूज, खरबूजा, इत्यादी फलों से ज़्यादा पाई जाती है टमाटर में केल्शियम, चूना, गंधक, साइट्रिक एसीड, इत्यादी तत्व भी बहुत तायत मात्रा में पाये जाते हैं टमाटर जहां विटामिनों का खान है, वहां स्वाद का राजा भी है, जो भूख बढ़ाने में सहयो करता है, टमाटर का सेवन करने से कब्ज दूर होती है, रक्त विकार से मुक्ति मिलती है, एवं बेरी-बेरी, गठिया, सूखा, एकजीमा जैसे रोगों में, रामबन औ यसी बिमारियां भी नहीं घेड़ती है, साथ ही यह नित्र रोगों को भागाने का भी रामबन और नुस्का है, लेकिन अधिक मातरा में टमाटर का सेवन करने से कई बार गंभीर रोग भी हो जाते हैं, जिसमें कैंसर, पथरी, जोडों में दर्द, सिरदर्द, कमर में दर तथा प्रदर रोग इत्यादी शामिल हैं, इसलिए संतूलित मातरा में नियमित टमाटर का सेवन किया जाना चाहिए, जो की स्वास्ते वर्धक है, वहीं टमाटर का अत्याथिक मातरा में सेवन किया जाना कष्ट कारक भी बन सकता है, शरीर के लिए टमाटर बहुत ही कार्बोहेटरेट की महात्रा कम होने के कारण इसे एक उत्तम भोजन माना जाता है टमाटर से पाचन शक्ति बढ़ती है इसके लगातार से जीगर 22 धंक से कार्य करता है और गैस की शिकायत भी दूर होती है जो लोग अपना वजन कम करने के इकशुक है उनके लिए टमाटर ब कार के टमाटर में किवल बारख कैलोरीज होती हैं इसलिए इसे पतला होने के भोजन के लिए उप्युक्त माना जाता है माना जाता है कि टमाटर इतने पोश्टिक होते हैं कि सुबह नाष्टे में किवल दो टमाटर संपून भोजन के बराबर हो जाता है ऐसा नियमित रूप से श्रास्ट नली का शुद कम होता है प्राकृतिक चिकित सकूँ का कहना है कि टमाटर खाने से अति शंकूचन भी दूर होता है और खासी तथा बल्गम से भी रहत मिलती है अधिक पके लाल टमाटर खाने वालों को कैंसर रोग नहीं होता है इसके सेवन से रोग प्रतिरोधक शमता भी आपकी बढ़े जाती है टमाटर लगभग हर सबजी में प्रयोग किया जाता है इसके विना खाना अधूरा माना जाता है सलाद के रूप में भी इसे काफी पसंद किया जाता है टमाटर में प्रोटीन, विटामिन, वसा, इत्यादी तत्व विद्यमान होते हैं यह सेव, संतरा, दोनों के गुणों से युक्त होता है इतना ही नहीं यह अनेक बिमारियों का इलाज भी करता है ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए भी टमाटर बहुत ज़ादा फायदेमंद होता है आईए हम आपको बताते हैं कि टमाटर में क्या क्या गुण हैं और कैंसर से बचाओ के लिए यह कितना फायदेमंद है शोध के अनुसार लंदन की उनिवर्सिटी आफ पोर्टस माउथ द्वारा भारती मूल के शोध करता की अगवाई में वैज्यानिकों की एक टीम ने यह दावा किया है कि पके हुए टमाटर में एक ऐसा पोस्टिक तत्व पाया जाता है जो प्रोश्टिक कैंसर की कोशिकाओं की वृध्धी को न केवल रोकता है बलकि उनको समाप्त भी कर देता है इस शोध में वैज्यानिकों ने टमाटर में पाये जाने वाले लाइकोपीन तत्वों के प्रभावों की जाचकी इस अध्यान में यह निश्कर्स निकला कि टमाटर को लाल रंग देने वाला लाइकोपीन कैंसर की कोशिकाओं के स्वाकस्यों रखते से जुड़ने की शम्ताओं को खत्म कर डालता है अध्यान रिपोर्ट पताती है कि वजन घटाने में मदद करने के साथ ही टमाटर कई तरह के कैंसर को भी रोकने की शम्ता रखता है हाली में हुई एक रिसर्च से सावित हुआ है कि अगर आप एक हपते में 10 बार टमाटर खाते हैं तो कैंसर होने का खत्रा 45% कम हो जाता है इतना ही नहीं टमाटर को सलाद में लेने से पीट के कैंसर होने का रिस्क 60% तक घट जाता है दरसल रिसर्च बताती है कि टमाटर में लाइकोपीन खासी अमाउंट में पाया जाता है और यह कई तरह के कैंसर को रुकने में फायदे मंद है डाइट एक्सपर्ट्स हरे टमाटर की तुलना में लाल टमाटर को ज्यादा फायदा देने वाला बताते हैं क्योंकि फ्राई करने पर यह लाइकोपीन को अच्छे से अबजर्व कर लेता है रिसर्च से यह भी पता लगा है कि टमाटर को तेल में फ्राई करने के बावजूद उसके न्यूट्रेंट्स खत्म नहीं होते लाइकोपीन के अलावा टमाटर में पोटेशियम, नियासीन, विटामिन B6, फॉलेट होते हैं जो दिल की सेहत के लिए बेहत जरूरी है इतना ही नहीं टमाटर में दो एंटी एजिंग कमपाउंट्स आईकोपीन और बीटा के रोटीन भी मुझूद होते हैं अब आप जब भी टमाटर खरीदने जाएं तो लाल टमाटर ही चुने इनमें बीटा के रोटीन एवं आईकोपीन की मातरा बहुत अधिक होती है वैसे अगर आप अपना वजन कम करने के बारे में सोच रहे हैं तो भी टमाटर आपके लिए फायदे मंद रहेंगे इसमें फाइवर ज्यादा एवं कैलोरीज कम होती हैं जो वेट खटाने में मदद करती हैं इसमें मौझूद बीटा के रोटीन भी बोडी के लिए बहुत फायदे मंद है दरसल यह वोडी में विटामिन E में बदल जाता है और यह तो सभी जानते हैं कि विटामिन E तो अचा एवं बालों, हड्डियों एवं दांतों को हेल्दी रखने के लिए बहुत जरूरी है खटा मिठा टमाटर पकाने के बाद खाने के जायके को जितना बढ़ाता है उतना ही अधिक लाव सलाद के रूप में लेने पर भी करता है टमाटर में प्रोटीन, विटामिन, वसा, इत्यादी तत्व विद्यमान होते हैं कार्बोहाइटरेट के मातरा कम होती है इसके अलावा भी टमाटर खाने से कई लाव होते हैं अब हम इसके और शद्य गुणों को जानते हैं टमाटर सिर्फ एक सबजी ही नहीं बलकि ये अपने आप में एक संपून और शद्य है टमाटर खा करके आप कई रोगों का इलाज कर सकते हैं आये जानते हैं बच्चों को सुखा रोग होने पर आधा गिलाश टमाटर के रस का सिवन कराने से फायदा होता है दो या तीन पके हुए टमाटरों का नियमित सिवन करने से बच्चों का विकास शिगर होता है शरीर का भार घटाने के लिए सुखा शाम एक गिलाश टमाटर का रस पीना लाबदायक होता है यदि गठिया रोग में एक गिलाश टमाटर के रस की सोंठ तयार करके उसमें एक चमच अजवायन का चून मिलाकर सुखा शाम पिया जाये तो लाब होता है गठिया रोग भी टमाटर बहुत उपयोगी होता है इसमें कैलोरीज कम होती हैं इसलिए सलाद के रूप में खाया जाता है यह शरीर को कई तरह की बीमारियों से मुक्ति दिलवाने में मदद करता है टमाटर खाने वालों को कैंसर रोग नहीं होता है टमाटर के निमित सेवन से पेट साफ रहता है कफ होने पर टमाटर का सेवन अत्यंतलाफ दायक है सुबह बिना कुल्ला की ये पका हुआ टमाटर खाना स्वास्थ के लिए लाफ प्रद होता है पीट में कीडे होने पर सुबह खाली पेट टमाटर में पीसी हुई काली मिर्च लगा कर खाने से लाफ होता है पौरुष शक्ति बढ़ती है टमाटर के गुदे में कच्चा दूध निम्बू का रस मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे पर चमका जाती है टमाटर के नियमित सेवन से अन्य रोग जैसे की डाइबिटीज आखों और पेशाब संबंधी रोग पुरानी कब्ज चमडी के र चार होता है इसके सेवन से रोग प्रती रोधक शमता भी बढ़ती है टमाटर से पाचन शक्ति बढ़ती है इसमें साइट्रिक अमल और मॉलिक अमल पाया जाता है इसलिए यह इंटा सीड के रूप में कार्य करता है टमाटर खाने से भूख बढ़ती है इसके अलावा टमा टमाटर खाने से पीट साफ रहता है और इसके सिवन से रूख प्रत्वी रोधक शमता मजबूत होती है। टमाटर खाने से सन बर्न और टैन स्कीन में फायदा होता है। टमाटर में पाये जाने वाला लाइकोपिन तत्वर तवचा को अल्ट्रा वाइलेट किर्णों से बचाता है। पीट में कीडे हैं तो हर रोज खाली पे टमाटर खाना फायदे मंद होता है। टमाटर में हिंका छोंक लगा कर पीजिये पेट के सारे कीडे मर जाएंगे। टमाटर पर काली मिर्च लगा कर खाना भी फायदे मंद होता है। डाइवीटीज रोगियों के लिए टमाटर खाना बहुत फायदे मंद होता है। हर रोज एक खेरा और एक टमाटर खाने से डाइविटीज रोगी को लाभ मिलता है। टमाटर आखोंए वों पेशाब संबंधी रोगों के लिए फायदे मंद होता है। लिवर और किड़नी के लिए भी टमाटर का प्रयोग किया जाता रहा है। टमाटर खाने से लिवर और किड़नी की करे शमता को बढ़ाया जा सकता है हर रोज टमाटर का सूप पीने से लिवर और किड़नी को फायदा होता है अगर आपको गठिया है तो टमाटर का सेवन कीजिए एक ग्लाश टमाटर के रस को सूठ में डाल कर अजवाइन के साथ दस टमाटर जरूर खाएं शोद में प्रोश्टेट कैंसर से पीडित पचास से उनहत्तर साल की उम्र के लोगों की जिवन शैली पर अध्यायन किया गया जो व्यक्ति सब्ताह में दस से ज्यादा टमाटर खाता है उसे प्रोश्टेट कैंसर होने का खत्रा 18 परतिशत तक कम र और वैसे खादे परतार्थ जिनमें लाइकोपिन की प्रचूरता होती है शामिल किया गया पाया गया कि जिन लोगों ने इन तीन आहारिय अव्यवों को खाने में शामिल किया उनमें प्रोश्टेट कैंसर की आश्रंका नहीं पाई गई टमाटर और उसके उत्पाद जैसे टमाटर का जूस और पकाये हुए बिन सबसे ज्यादा गुणकारी पाये गए दस भाग से ज्यादा खाने वाले पूर्शों में बिमारी होने का खत्रा 18 प्रतिशत तक कम पाया गया है तो देखा दोस्तों आप सभी ने लाल और खुबसूरत सा दिखने वाला टमाटर हमार स्वास्ते के लिए कितना खुबसूरत फायदा देता है कितना लाफकारी होता है ठीक अगले अंक में हम ऐसे ही जुड़ेंगे एक और बेहद महतोपून जहानकारी ले करके एक बेहद ही महतोपून और शदी ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों